श्रीगंगानगर के जिला राजकीय चिकित्सालय में बुधवार शाम को एक महिला ने करीब पाँच किलो वजनी बच्चे को जन्म दिया। निकटवर्ती गांव नेतेवाला के निवासी संतोष कुमार की पत्नी मंजू को जिला अस्पताल में प्रसव के लिए भर्ती करवाया गया था। बाद में चिकित्सालय की टीम के अथक प्रयासों से चार किलो 900 ग्राम वजनी बच्चे का जन्म हुआ। नवजात को थोड़ी परेशानी हुई, लेकिन डॉक्टर्स ने संभाल लिया। खास बात ये रही कि इस शिशु का जन्म नॉर्मल डिलीवरी से हुआ। डिलीवरी कराने में जुटी टीम को डिलीवरी के वक्त थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ा। डिलीवरी के बाद बच्चे को सांस नहीं आ रही थी, लेकिन चिकित्सा टीम के अथक प्रयासों से बच्चा सांस लेने लगा। बच्चे को राजकीय चिकित्सालय की शिशु नर्सरी के रेडिएंट वार्मर में ऑब्जर्वेशन के लिए रखा गया, लेकिन देर रात बच्चे का स्वास्थ्य ठीक नहीं होने की वजह से उसे बीकानेर रेफर कर दिया गया। पीएमओ डॉक्टर पवन सैनी ने बताया कि जन्म के समय बच्चा ठीक था, लेकिन बाद में परेशानी हुई तो उसे बीकानेर के पीबीएम हॉस्पिटल में रेफर कर दिया गया। गौरतलब है कि इसी जिला चिकित्सालय में इससे पहले 30 सितंबर 2015 को सूरतगढ़ के गांव मानावाला के निवासी गोगाबाई ने सिजेरियन डिलीवरी से 6 किलो वजनी बच्चे को जन्म दिया था। प्रसूता गोगाबाई का वजन उस वक्त 100 किलो था। डॉक्टरों का कहना है कि आमतौर पर सामान्य नवजात शिशु का वजन दो ढाई किलो के बीच रहता है।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।